आज मैं आप सभी के लिए लेकर आगया हूँ आप सभी के कहने पर एक सीरीज वाल इस्टोरी जिसका पार्ट वन आज मैं आपको सुनाऊंगा और इसका पार्ट टू कुछ समय बाद आपको सुनने को मिलेगा इस्टोरी में भीजी है रितिका जी ने आए बिना समय बर्बाद करे सीधा कहानी की ओर बढ़ते हैं परदेव इतनी रात को गारी से जाना हम सुबभी तो जा सकते हैं न मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा प्रणव ने चिंता जताते हुए कहा तू परिशान मतो सब ठीक होगा और यहां से सक्ष्म का घर कितना है दूरा है बस दो घंटे की तो बात है अब उसने बुलाया है और वो काफी परिशान भी लग रहा था फोन पर तूने सुना न उसको देव ने प्रणव की गंदे पर अपना हाथ रखते हो बोला यार हमें आये बस दो दिन हुआ है और रास्ता भी अंजाना है उसका घर तो मैंने कभी देखा भी नहीं है और तो रात को पहाड़ियों स रास्ते पर जाना चिंता छोड़ और ये फाइले समेट कर गेट तका मैं गाड़ी पार्किन से लाता हूं देव ने प्रणव की बात बीच में ही काट कर कहा प्रणव ने हामें सरहिला दिया देव और प्रणव फिरोजाबाद के रहने वाले दोनों जवान थे दोनों की उ पहले ही दोनों का ट्रांसफर उत्रा खंड के किसी शहर में हुआ था दो दिन पहले ही वो दोनों यहाँ पर आये हैं कंपनी नहीं उनको रहने की विवस्ता करवा दिया है सक्षम भी इन्हीं का क्लासमेट था कॉलिज में हाँ जाया दोस्ती नहीं थी पर अच्छी साज़ दारी हुआ करती थी तीनों की दो साल पहले जब कॉलिज छूटा तो सक्षम के रास्ते इनसे अलग हो चले क्योंकि सक्षम इतना खास दोस्त नहीं था इनका देव मनमोजी और अडेल किसम का था पर प्रणव इसके बेकुल उल्टा था वो समझदार और सजग और शान्द किसम का लड़का था दोनों की दोस्ती का बैलन्स शायद इसलिए था कि एक मनमोजी और दूसरा समझदार साथ ही प्रणव को पूरो अभास का तौफा जनम से मिला था जब वो साथ साल का था और उसके पापा काम से बाहर गए थे तो उन्हें रात को आने में देर हुई प मानों से शांत करने को जल्दी ही सुला दिया बगर अचानक ही प्रणव बेचैनी से उठकर फून की तरफ भागा प्रणव की मा हड़बढ़ा हट से पीछे दोड़ी हलो हलो पापा प्रणव की सांसे तीज और हातों में कपकपी थी रास्ते में जो पुल आता है उसको पा भी अपनी सांसों को नियंतरत करने की कुशिश कर रहा था पिता से आने थे और बेटे की बात मान कर दूसरे रास्ते से घर आ गए और अगले दिन अखबार में आया कि शहर जाने वाला पुल कल अकसमात रात को गिर गया पर शुकर की बात थी कि जिस समय पुल गिरा तर उ ऐसे उसने अपने पिता के साथ होने वाले दुरगटना को टाल दिया ये पहली बार था कि उसको अपने पूरवभास के बारे में ग्यान हुआ इसके बाद कुछ छोटे मोटे एहसास हुए पर उतने तेज नहीं आज फिर उसका मन विसमित हो उठा व्यकुलता और बेचैन से नाक कान गर्म से हो रहे थे वो कापते हातों से फाइले दख रहा था एक नजर पूरे ऑफिस में घुमाई तो देखा सब जा चुके थे और घड़ी में साड़े ग्यारा बज रहे थे घड़ी की आवाज ने पसरे हुए सननाटे में हलका सा शोर कर रखा था प्रणव मन प्रणी मन बातों का हिसाब लगाने में व्यस्त था और हाथ फाइले लगाने में कमाल की बात थी जिस शक्षम से दो सालों में बात नहीं हुई आज अचानक उसने हमें कैसे याद करा और तो और आखरी बात जब उससे बात हुई थी तहम फिरोजाबाद में ही थे तो उस इसी मुसीबत में हैं तो उसको तो किसी और को बुलाना चाहिए चो उसका दोस्त हो या फिर कोई करीबी कॉलिज में भी हमाई दोस्ते कोई खास नहीं थी खिर्कियों की खट-खटाट से प्रणव की मुद्रा तोटी देखा तो तेज हवा के कर्ण उसके कैबिन की खिर्क नहीं बंद कर दी और उसने अपना फोन और बैग उठाया और चार्जर उठाना भूल गया गाना गुन गुनाते हुए देव पार्किंग तब पहुचा पार्किंग विलकुल खाली थी और बस सरसराती ठहनियों और पत्तियों की आवाज आ रही थी देव ने गार्ड को आ करते हुए कहा वो गाड़ी गेट तक ले गया जहां प्रणव उसका इंतजार कर रहा था चले देव ने कहा प्रणव ने गारी का दर्वासा खोला और बैठ गया और दोनों ही ओफिस से निकल गए आज कल काम बहुत बढ़ गया है थकान भी कितने हो जाते हैं ना प्रणव प्रणव ने कहा हाँ सो तो है अब रोज इसी वक्त घर जाना होगा देव ने जवाब दिया प्रणव एक बात बता क्या तुझे रात को सफर करने से डर लगता है देव ने हसते हो बूचा अरे नहीं बस यूँ ही रात का समय है पता नहीं क्या अजीब सा हो रहा है जब से सक्षम के फोन की घंटी बजी है तब से मन कुछ ठीक नहीं प्रणव ने धीमी आवाज में जवाब दिया अच्छा ऐसा क्यों बहला देव ने पूचा यार तुझे कुछ अजीब नहीं लग रा कि ऐसे अचानक सक्षम का फोन आया और वो भी इतनी रात को और उसे कैसे प खास बात भी नहीं होती थी कॉलिज में तो जब उसको कोई परिशानी है तो किसी और को बलाता ना हमें क्यों बला रहा है उसे किसी ऐसे को बलाना चाहिए था जो उसका दोस्त हो हमें ही क्यों प्रणव यूँ पर जोड दे कर बोला प्रणव की बाते सुनकर तो अब जीब तो है पर हो सकता है किसी ने बताया हो या उससे पता चलिया हो कुछ भी हो सकता है पर उसने मदद के लिए बुलाया है तो जाकर देखाते हैं क्या पता पुराना कुछ बोज हलका हो जाए देव बोल ही रहा था कि अचानक उसने बहुत देज भीक लगाए जिससे टा कैसे हो गया देव आश्यर जनक आवाज में सामने देखते हुए बोला बारिश की मोटी मोटी बूंदे गाड़ी की छट और शिशे पर आवास करने लगी बिजली की गड़गड़ा हट भी सुनाई दी बारा बच चुके थे आसपास घुप अंधेरा था और बस गाड़ी की ह कुछ देर वहीं पर रुके रहे कोई वाहन आजा नहीं रहता वाँ पर सडक एकदम सुनसान थी और दोनों आगे का रास्ता देख रहे थे कि अचानक एक आवास के साथ गाड़ी के शीशे पर दस्तक हुई देव और प्रणव अचानक हुई इस दस्तक से डर गए उन्हों प्रणव ने शीशे की और देखा तो दो आदमी साइगल पर सवार हाथ में लालतेन लिये थे बदन पर भूरे रंग का शौल था शकले कुछ रंग से दिखाई नहीं दे रही थी पर गाड़ी में जाकती वो चार बड़ी आखें लालतेन की रोशनी में खूप शमक रही थ एक बार को तो उन्हें देखकर वो डर गए प्रणव ने शीशा थोड़ा नीचे करा तो उनमें से एकनी बोला बाबुजी मुह खोलते ही प्रणव की भूए टेड़ी हुई अभास हुआ कि दोनों ने पी रखी है आगे रास्ता ठीक नहीं है आप दाईयों और जंगल के रास्ता होता हुए निकल जाएए 20 मिनट में रोड तक पहुँच आएंगे हम उदर से ही आ रहे हैं पर सुबह तो रास्ता ठीक था अवाचानक क्या हुआ देव ने पूछना चाहा पर उसकी बात अंसुना करके वो दोनों वहां से चले गए प्रणव और देव ने पीछे से कडक रही थी तेज हवाएं पेडों की टहनिया और पत्तियों पर थपेड़े मार रही थी पास जंगल में से बिल्ली और कुत्तों के रोने की आवाजे आ रही थी मौसम का रुक अटपटा सा होने लगा था इस बिन मौसम तूफान और बारिश ने आधी रात को सुनसान सड़क के बीच खड़े देव और प्रणव की कुछ पलों के लिए गिगगी बान दी थी दिल की धड़कने कानों तक सुनाई दे रही थी और दिमाग ने तो काम करना भी बंद कर दिया था दोनों एक दूसरे को होसला देते बारिश ने मौसम में ठंड पैदा करी थी और इलाका तो था ही पहाड़ी पर ठंडे मौसम में भी दोनों के माथे से पसी ने छूट रहे थे लगभग दस मिट बाद प्रणव ने गाड़ी में पसरी शांती को तोड़ा तू गाड़ी हुमा मुझे शुरुआत से कुछ ठीक नहीं लग रहा था पर तुझे तो मदद करनी थी देव ने प्रणव को जवाब देने के लिए मुख खोला ही था कि उसका फोन फिर बचा देव ने स्क्रीन पर देखा तो वही नंबर था जिससे कुछ तेरे पहले सक्षम ने बात करी थी उसने फोन उठाया और स्पिकर पर डाला हलो देव ने धीमे स्वन पूछा हलो देव या कहा है तू सक्षम की अवास काप रही थी और सांसे तेज थी मानो जैसे वो भाग रहा हो हाम पहुची रहे हैं बस तू भाग क्यों रहा है सब ठीक है न वो इससे पहले वो आगे कुछ बोलता कि पीछे से किसी इनसान की भारी आवास सुनाई दी वो रहा पकडों से तुम लोगों से एक बंदा नहीं समलता सक्षम की एक चीक सुनाई दी हलो हलो सक्षम देव कुछ बोलता कि फोन कट हो गया उसने दुबार नमबर डाइल किया पर नमबर अब स्विच ओफ था शिट ये नेट्रग भी आर देव ने जुझला कर अपना हाथ स्टेरिंग पर मारते हुए बोला भाई कुछ तो बहुत बड़ी गड़बड है एक तो ये बंदा ही अजीब है उपर से कोई इसके पीशे पड़ा है पुलीस को बताने की जगा ये हमें फोन कर रहा है प्रणव की आवास में शक और डर दोनों घुले थे प्रणव यार मदद नहीं कर सकता तो तू चुप बैट और अपना गणित लगाना बंद कर मैं जा रहा हूं उसके पास तुझे नहीं जाना तो अभी उतर जा देव गुस्सें बोला ठीक है चल अब गारी तो श्टार्ट कर प्रणव बोला देव गारी श्टार्ट करने लगा पर गारी श्टार्ट हुई ही नहीं कुछ देर तक शावी गुमाई पर सफलता नहीं मिली अरे यार इसको भी अभी रंग दिखाने थे देव जिंजला कर बोला तू रुक मैं उतर कर देखता हूं प्रणव देव के कंदे पर हाथ रखकर बोला और गारी से उतर गया उसने अपने फोन की टॉट जलाई बाइश तेश थी एक हास से खुद कुछ सिर को ढखकर वो आगे बढ़ा उसने बोनट खोल कर देखा तो सब कुछ ठीक था कुछ एक दो पेज और वायर हिलाई उसने और फिर बोला अब श्टार्ट कर पर कुछ भी नहीं हुआ बोनट बंद करके अब वो पीछे देखने गया तो फोन की टॉट से देखा कि साइलेंसर में कांच के कुछ टुकड़े फसे थे उसने उन्हें धीरे से अपने रुमाल से बाहर निकाला और फेक दिया और उसके बाद वो गाड़ी में आकर बैठ गया वो पूरी तरह भीग चुका था बैग में रखे हैंड टॉल से खुद को पोच रहा था और बोला अब श्टार्ट हो जाईगी चल देव ने चाबी घुमाई और गाड़ी स्टार्ट हो गई साइलेंसर में काच की बोतल के टुकड़े फशे थे प्रणा बोला पर राचानक आये कहां से वो दो बंदे जो साइकल पर थे शादोनों ने कुछ किया होगा वैसे भी पिये हुए थे साले बोतल तो होगी चोर जख्के भी हो सकते हैं पक्का लूटने की फिराक में थे हमें तुझ जल्दी चलिखर से और हाँ जंगल से नहीं सीधा जाएंगे क्या पता हमें लूटने की फिराक में और गुमरा कर रहे हूं प्रणा उने जल्दी यल्दी बोला देव ने हां में सर हिलाया और गाड़ी बैक करके घड़े से बचाते हुए दोनों सीधे निकल गए प्रणव ने फोन में गूगल मैप लगाया था कि अचानक फोन बंद हो गया देखा तो बैटरी डेड आज किसका मूँ देखकर निकले थे यार प्रणव अफसोस करने लगा और वो बैग में चार्जर ढूडने लगा बट उसे मिला ही नहीं मिलता भी कैसे वो तो ओफिस में छूट गया था ना चार्जर तो ओफिस में ही रह गया प्रणव गरदन को पीशे सीट पर लगा कर बोला और तेरे फोन में नेट्रक भी नहीं है अब क्या करें तो टेंशन मतले मैंने पूरा रास्ता पहले ही देख लिया था तेव अपनी तियोरिया चढ़ा कर बोला शुक्र है एक बच चुका था और वो अपने शहर से काफी दूर आ गए थे बारिश थोड़ी हलकी होने लगी थी पर अंधेरा गहरा दूर से देखने पर दिख रहा था कि पास में कोई गाउं है कुछ घरों की लाइटे जिलमिल जिलमिल जल रही थी थोड़ी दोशनी देखकर दोनों की जान में जान आई नहीं तो कुछ देर पहले तो रात ने उन्हें अपनी पूरी खुबसूरती दिखा ही दी थी और कितना दूर है बस ये गाउं पाल करके जो दूसरी सड़क आईगी न उससे बाहे मुड़ना है वहीं से उसका गाउं शुरू हो जाएगा देव ने उत्तर दिया प्रणव ने एक गहरी सास थोड़ी यार हमें पुलिस को बताना चाहिए ना कि ऐसे हमारा कोई जानने वाला मुस्टीबत में है और हो सकता है उसके बीच्छे कोई गुंडे पड़े हो पहले एक बार उसे चलिकर देखते हैं क्या पता मामला कोच हो रही हो लेकिन ऐसा कुछ हुआ तो पुलिस को बताने में संकोच नहीं करेंगे देव बोला प्रणव ने देव का फोन उठाया तो देखा कि उसमें सिगनल आने लगे थे अब उसने लाज्ट डायल नंबर मिलाया देव ने पूछा क्या हुआ आउट ओफ सर्वेस दा रहा है क्या फिर से मिला अभी भी वही देव ने सक्षाम के घर के लिए बाई और गाड़ी घुमाई घड़ी में देड़ वज रहे थे और बारिश भी अब रुख गई थी पर हवा तेज थी और रात भी अपने चरम पर थी कुछ तेर आगे चलने पर उन्हें घर दिखने लगे सड़के चौड़ी थी पर कच्ची गाड़ी का सफर गाड़ी का कम और उट का सफर ज़्यादा लग रहा था दोनों गाड़ी से उतरने को ही थे कि खिड़गी पर दस्तक हुई उन्होंने देखा तो दोनों की आखे फटी की फटी रह गई और शीशे पर और कोई नहीं बलकि वही दो आदमी थे जो कुछ घंटे पहले उन्हें साइकिल पर मिले थे देव ने शीशे उतारा तो उन्हें से एक बोला का बात है बाबुजी इतनी रात गई यहां कहां गोम रहे हो किसी को ढूड़त नजर पढ़ते हो हम कुछ मनदबद कर दे हैं बताई कोनों का बात अचाही तो तुम दोनों हमारा पीशा कर रहे हो क्या शकल से लगते भी चोरी हो और तुम नहीं हमारी गाड़ी के साइलनसरे बोतल फसाई थी देव गुसाई आवाजे बोला हां बोरा गयो बाबुजी तिकाय होए हो का का ओ जिनुन बोल रहे हो देखा शंबू वो अपने साथी की और देख कर बोला हमका भी लगता राजन इसाव या तो बोरा गयो है या टिकाय होए है शंबू बोला और दोनों ने ठाका लगाया अब देव का गुसा साथ वे आसमान पर था अब इस साले बोराया मैं नहीं हो तू है और अगर तुन सच नहीं बोला न तो उतर कर इतना मारूँगा कि एक घंटे क्या तुम दोनों को अपनी पूरी जिंदिगी भर का याद आ जाएगा देव उची हवाज में बोला देखे साब आप होंगे बड़े बाप की उलाद परिका मतलब भी नहीं कि आप गरीब से बत्तमीजी करें हम बोले न कि हमने आपको नहीं देखा हम तो इसी गाउं के रहने वाले आदमी है हमनी अम्मा को लेने सहर जा रहे हैं परिसान दिखे तो पूछे कौन है आप हम पर ही गुर आ रहे हैं राजन तंकर बोला देव और प्रणव गारी से उतरे और देव ने उतरते ही राजन का कौलर पकड़ लिया जादा शाना बन रहा है में जागे अभी एक मुक्के में तेश सारी बत्ते सी बाहर निकाल दूँगा साथ में तेरी जवान भी दराग इसके रहे हो हम ड़ता नहीं हो राजन ने भी देव की गर्दन को दबोचा प्रणव और श्यम्भू उन दोनों को छुडाने में लगे थे खुब हला हुआ और इतने शोर में सब लोग जाग गए और था भी तो गाउना गाउं में लोग की नीन कच्ची होती है आसपास के घरों से लोग अपने अपने हाथों में लाठिया लिए बाहर आए तो देखा दो आजमियों में जगड़ा हो रहा है और तू तू महवे भी खूब चल रही है उन में से एक आगे आया जो देखने मुख्या लग रहा था उसने दोनों को अलग करा हटो छोड़ो अरे राजन शम्भू तुम दोनों तक यहां क्या घूम रहे हो और इसाब को ने का माजरा है रात में हो हल्ला मचायो देखिए न मुख्या जी हम तो जाई ही रहे थे कि यह दोनों साब को हमने देखा परिशान लागत रहे तो भूज ले कि कौन को ढूण रहे है बस इतना ही बोले कि जड़पने लगे हमी पर कहने लगे कि हम जोर हैं इका पीछा करते हैं देखा है देखा है का रागार आपने लगे हम मना भी करें पर ना जाने क्या हुए ने उतरे और चड़ गए हम पर अब आप ही बताओ मुख्या जी हम कच्छ गलत करें का गाजन बोलते बोलते सुबकने लगा इका पातुई साब आप हमरे ही गाओ में आकर हमरे ही आदमी को मारत रहे वो बेशार तो आपकी मदद करना चाहता था और रही बाद दिन की तो एक घंटे पहले तो हमारे गरी आये थे हमसे साइकिल लेने मुख्या देव से बोला देव अपने पक्ष की बात रखता इससे पहले ही प्रणव बोल पड़ा माफ करना हमें नजरों का धोका हुगा हुगा इतना अंधेरा था न शायद गरत स्यमी हो गई होगी माफ करना है मैं उसने मुख्या और राजन दोनों से माफी मांगी देव कुछ बोलता कि प्रणव ने उसका हाथ पकड़ कर उसे रोक लिया कोन बात नहीं आप माफी मांग रहे हैं ये कारण आपको छोड़ रहे हैं और आप साब कुछ सा गाबू में रखिये मुख्या देव गी और देखते वे बोला वैसे हम यहां किसी को ढून रहे हैं उसका घर नहीं मिल रहा अगर आप बता दे तो बड़ी महरबानी होगी हाँ बताईए मुख्या बोला सक्षम नाम का रड़का किदे रहता है हमारी उमर का है बता सकते हैं कौन सा घर उसका मुख्या के माते पर बल पड़ गए वो सोचने लगा और कुछ दिर सोचने के बाद बोला हमरे ध्यान में तो इनाम का कौनो रड़का नहीं आता कौनो फोटो या मामाप का नाम अगर पता है तो शाथ कुछ पता निकले ऐसा कैसे हो सकता है हमें यहीं का पता बता बता गया था देव बोला नाई साब हम यहां बहुत सालों से रह रहे हैं हमारी जानकारी में जो आदमी के बार में आप पूछ रहे हैं वो यहां नहीं रहता मुख्या ने पूरा आश्वाशन के साथ कहा ठीक है धन्यवाद और आपको इतनी रात को परिशान करने के लिए भी माफी प्रणव ने हाथ जोड़कर मुख्या से कहा और सब लोग वापस अपने घरों में चले गए शम्भू और राज़न भी स्टेशन की ओर निकल गए प्रणव ने देव का हाथ पकड़ा और उसे गाड़ी में ले गया तुने मुझे कुछ बोलने क्यों नहीं दिया मैं अपने तरीके सब पूछ लेता देव गुस्सें बोला तु पहले ही अपने हाथों से बहुत बोल चुका था तुझे बोलने देता तो छोड़ सक्षम तो इधर नहीं रहता अब प्रणव बोला पता नहीं मुझे तो ये लोग कुछ थी कहें लग रहे देखा नहीं सक्षम का नाम सुनते ही कैसे माथा ठर गया ता मुखी आगा देव बोला थोड़ा आगे जाकर देखते हैं क्या पता कुछ मिल जाए सक्षम ने बोला था कि उसके घर के पास तलाब है उसे ही ढूंटे है प्रणव बोला देव ने गारी स्टार्ट करी और दोनों आगे बढ़ गए टायरों के निशान कच्छी मिट्टे की सड़क पर बनने लगे और पिछले निशानों को मिटाने लगे पिछले निशान उल्टे पैरों के निशान गाड़ी धीमी गती से आगे बढ़ रही थी जब काड़ी मुखिया जी के घर के आगे से गुजरी तो प्रणव की नजरे मुखिया के घर की खिडगी में काली परच्छाई पर अटक गई उसने पीछे मुड़कर देखना भी चाहा देने लगे थोड़ी दूर चलने पर उन्हें बाई और एक तलाब दिखाई दिया वो रहा देव ने उस सहा से कहा मानों से कोई ख़जाना मिल गया हो हाँ और जो घर शाल्स के गबगल में है वही है सक्षम का घर प्रणव ने आगे तक सनसरे दोड़ाते हुए कहा उन्होंने घर के आगे गाड़ी रोक दी और दोनों ही गाड़ी से उतरे बादलों की गड़गडाहट से आसमान की और उन्हों देखा मौसम कुछ अलगी मिजाद में था बारिश होने का संकेत तो था परंतु अब तक बारिश शुरू नहीं हुई थी हवाएं तुफान का रूप ले रही थी मिट्टी उड़ रही थी और आँकों से टकडा रही थी देव ने अपने फोन की टॉर्च निकाली और बाहर से घर का परिक्षन गिया पास का तलाब अच्छे साफ पानी से भरा हुआ था साथ में लगे पेड़ पोधे भी अच्छे खासे थे शाद वहीं पास में कुछ जूले भी टंगे हुए थे शाद दिन में बच्चे वहां आकर खेलते होंगे पर कुछ जादा बड़ा तो था नहीं पर जगा काफी थी दो मंदिला अगर पुराने तनिके का बना हुआ आगे बड़ा आंगन दिख रहा था जहां कई सारे गमले दिख रहे थे साफ तो नहीं पर पता चल रहा था कि गमले ही हैं दरवाजे के बाई योर आंगन में एक बड़ा सा नीम का पेड़ भी लगा हुआ था सामने ही नेम प्लेट लगी थी कमल जोशी कमल जोशी देव ने हरानी से कहा हाँ सक्षम का पूरा नाम तो सक्षम जोशी है न हो सकता उसके पापा ये दादा का नाम हो ये प्रणव ने जवाब दिया चल अंदर चलते हैं देव ने वो लोहे का दरवाजा खोलते हुए बोला प्रणव उसके साथ चल दिया फोन की रोशनी से दिख रहा था कि आंगन में अच्छी फुलवारी करी गई थी जमीन भी पक्की थी आंगन पार करके दो छोटे जीने थे जिनके उपर बड़े बड़े मोटे थंबले थे सफेद रंके सामने एक लकडी का दरवाजा था जिसके आगे विंड चाइम लगा था और हवा के कार्ण आवास कर रहा था उन्होंने दरवाजा खटखटाने की चेश्टा करी पर अंतो थोड़े ही जोर पर वो अपने आपी खुलता चला गया अंदर थोड़ा सा गए तो देखा कि कहीं कहीं लाल्टेन और मुंबत्तियां जल रही थी थोड़ी रोश्णी थी जिससे अंदर जाने का रास्ता दिखाई पड़ रहा था सक्षम, सक्षम, देव प्रणव धीरे धीरे बोल्ट कर अंदर जाने लगे पर कोई जवाब नहीं आया वो एक कदम आगे बड़े ही थे कि पीछे का दर्वाजा एकदम से बंद हो गया दोनों चोक कर पीछे पलते तो और दर्वाजे की तरफ भागे और उसे खोलने की कोशिश करने लगे खूब धक्के दिये पर दर्वाजा तस्से मसना हुआ वापस पलते तो देखा कि हौल काफी बड़ा था और सजा हुआ था दाई और बैठक थी और उसके बगल में कमरा जिस पर ताला लटक रहा था बाई और बड़ी सी रोसोई थी और वहाँ से कुछ खटखट की आवाज आ रही थी उसके बगल से उपर की और जाने वाला जीना बना हुआ था और वो लोग रोसोई की और आगे बढ़ गए रोसोई में गुसते ही दाई और फ्रिज रखा था और उसके बराबर से होते हुए ही स्लैब पर काफी साहे बरतन रखे थे सिंक में पाने की टनकी से पानी की आवाज आ रही थी थोड़ी और आगे गए तो उसी तरफ एक खिड़की थी जिससे बाहर देखा जा सकता था उन्होंने बाहर जाका तो लगा जैसे अचानक से नीम के पेड़ की सारी पत्तियां जड़ चुकी हैं और गमले कुछ तूटे हुए हैं तो कुछ सूखे और पेड़ कमजोर और बूढे लग रहे थे सब कुछ जला हुआ सा लगने लगा उन्हें अपनी आँकों पर एकीन नहीं हुआ डर और घबराट के मारे उनके हाथ पैर कापने लगे खड़की के बाहर भयानक और काला द्रश्य वो देखी रहे थे कि पीछे से उन्हें कुछ आवाज आई दोनों का गरा सूख गया और डरते हुए धीरे से दोनों ने एक साथ गरदन गुमाई तो देखा कि एक लालाखो वाली काली बिल्ली अपने ही बच्चे को खा रही थी देव और प्रणव की डर के मारे चीख निकल गई बिल्ली ने उन पर एक दम से जपटा मारा और खुद को बचाने की कोश्श में दोनों ने किसी तरह उसे अपने आप को नोचने से बचाया और खिड़की के बाहर फेक दिया देव और प्रणव के मूँ कान और हातों पर पंजों के निशान बन चुके थे जिन में से थोड़ा सा खून भी निकलने लगा था बिना समय गवाए वो दोनों वहां से भागे दर्वाजे को दोनों ने खूब धक्का दिया और कुछ छे साथ प्रयासों के बाद वो खुल गया बाहर के और वो दोड़े और आंगर में लगे पेड़ों के टहनी से किसी लड़की का जला हुआ शव अचानक से नीचे गिर गया बच्चाओ देव और प्रणव डर के मारे चीखे और लड़क खड़ा कर पीछे गिर गए दोनों पसीने से लटपत हो गए थे डर के मारे वो दोनों दात के टकिटाने लगे थे आँखों से आंसू भी गिर रहे थे और सांसों का अपने उपर कोई काबुत था ही नहीं लड़की का शव पेड़ से लटका हुआ था और से गले में रस्ती थी जो पेड़ से बंदी थी उसके कपड़े कुछ फटे थे और काले पड़े हुए थे हाथ में एक जला हुआ कागच था जो आदा फट रहा था बिखिरे बाल कुछ गंदे तक रहे होंगे पूरी तरह से चला हुआ बदन और हाथ और पैरों के नाखूनों से खून टपक रहा था किसी तरह उन दोनों ने अपने आपको बेहोश होने से संभाला और दोनों ने एक दूसरे को सहारा देते हुए दोनों खड़े हुए दरते जरते वो पेर से ठंगे हुए शब को एक निगास से देखने लगे और लोहे के दरवाजे तक पहुँचे लड़की की आँख खुली वो लाल सुर्क आँखे गुस्ते से बड़ी थी उनमें से टपकतावा खुण भी गुस्ते से उन दोनों को देखे जा रहा था उन्होंने जैसे ही उससे नजर हटाई और सामने देखा आग का बड़ा सा बवंडर उनके आगे उनके आर पार हो गया आग में जुरस कर वो दोनों पीछे जीने पर जा गिरे या तो बेहोश या फिर मड़ शुके अगली सुबा रगबग 6-7 बजे एक 33-34 वर्शी आदमी गाने गुन-गुनाता हुआ जंगल के रास्ते अपने खिद की और जा रहा था एक हाथ में लाठी थी तो दूसरे में एक थैला जिसमें कुछ सामान था मस्त बेखबर आगे वो जा ही रहा था कि देखा रास्ते में कोई गाड़ी खड़ी है वो उसके पास गया तो देखा गाड़ी में कोई भी नहीं था बीच रास्ते और जेंगल में कौन अपनी गाड़ी छोड़ गया आदमी जलाया इधर उधर नजर घुमाई तो देखा पासी में एक जूता पड़ा है उसने जूता उठाया और उसी दिशा में आगे बढ़ गया पेडों के टैनिया और पत्तों को हाथों सहर्टा तक वो आगे चली रहा था तो देखा कि दो नौजवान बे सुस्ते जमीन पर पड़े थे और ये बदरी परसाथ यही कावाल देख लिए सुबा सुबा बदरी परसाथ नीचे बैठा और अपने सिर में हाथ मारते हुए बोला उसने तुनद अपनी जेब से छोटा सा मॉबाइल निकादा और नमबर मिलाया सो तो दोस्तों ये था इस कहानी का पार्ट वन आपको यहां तक की कहानी कैसे लगी मुझे कमेंट्स के जरी जरूर बताईएगा क्या लगता है आपको कि हाँ पर आखिर क्या हो रहा है अपने विचार कमेंट्स नोचे जरूर बताईएगा मैं आपसे मिलता हूँ इस कहानी के अगले भाग में तब तक के लिए बाइ